हट का एक अर्थ, जैसा हमने पहले ही देखा, इसका अर्थ है जिद. शरीर को एक नया आकार देने के लिए, एक तरह से, सारे सिस्टम को बुनियादी तरीके से दोबारा बनानी के लिए, एक तरह की जिद, यानि हट की जरूरत है. ये भगवान के लिए भी नहीं है, क्योंकि कहते हैं कि भगवान ने संडे को छुट्टी ली थी, शिव ने नहीं, पर आप में से ज्यादतर लोग जहां से आये हैं, वहाँ भगवान ने संडे को छुट्टी ली थी, इसलिए वो हट योगी नहीं है, वो हो ही नहीं सकते, हट योगी में जिद होती है, उसका कोई संडे मंडे नहीं होता, वो हमेशा चालू रहता है, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते, तो आप एक व्यस्क हो चुके शरीर को फिर से नहीं बना सकते। उनके शरीर में बसी थी, जो पहले दो थे, वो साथ आते हैं, और एक अधिक कॉंप्लेक्स मेमरी सिस्टम बनता है, और इसी तरह हर बच्चा पैदा होता है। तो शरीर का आकार, आपका पूरा सिस्टम जिस तरह से है, सब कुछ ज्यादा तर इसी मेमरी से आकार लेता है। अब, अगर आप एक खास तरह से हैं, इसे करने के तरीके हैं, हम दरसल ऐसे लॉंग टर्म एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं, अगर कोई इसे फंड करे तो, हम दिखा सकते हैं, आप थोड़ा पीछे जा कर देखिए, मान लीजिए, पांच पीडी पहले, मेरे पर दादा, पर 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 दादा, बहुती महान इंसान थे, वो बहुत अक्लमंद, शारिरिक तोर पर मजबूत और बहुत काबिल थे, मैं भी उनके जैसा बनना चाहता हूँ, हम कुछ खास तरह का योग कर सकते हैं, जिससे उस याद का ज्यादतर हिस्सा आपके तंदर में जगाया जा सक वो सकता है कि आपके पिता कमजोर थे, आप ऐसा नहीं बनना चाहते आप अपने पर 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 दादा जैसा बनना चाहते हैं, तो कुछ खास तरह के योग हैं जिससे हम उस मेमोरी को पहचान कर उससे सबसे ज़्यादा सक्री कर सकते हैं, वो एक मातर मेमोरी नहीं होगी, पर वो सबसे ज़्यादा हावी हो जाएगी. तो योगिक सिस्टम ने इसे ऐसे देखा, या एक और तरीका है, आम तोर पर योगिक सिस्टम इसी का पालन करता है. जब सब्तरिशी आदियोगी के सामने बैठे, तो उनकी एक मात्रा अकांक्षा यही थी, कि वो उनके जैसा बनना चाहते थे. उनकी अपने पिता या दादा में कोई रुची नहीं थी. तो आदियोगी ने कहा, हम बागी सारी यादों को मिटा देंगे, और आप इस पर काम कीजिए. तो आज भी, अगर कोई सन्यास लेता है, तो सबसे पहला कदम यही होता है, कि कुछ खास प्रक्रियाओं से, वो अपनी जैनेटिक मेमरी से एक दूरी बना लेते हैं, जो कहीं और से आई है. क्योंकि ये छोटा सा अंतर भी, सिस्टम में काफी लचीलापन ले आता है. पर अगर आप जैनेटिक मेमरी को हटा लेते हैं, अगर आप सफलता के साथ खुद को जैनेटिक मेमरी से अलग कर लेते हैं, तो आपको बहुत जागरुक होना होगा, खुद को वैसा आकार देने के लिए जैसा आप चाहते हैं. आपके पास जरूरी साधना होनी चाहिए वरना memory भी नहीं और जागरुकता भी नहीं तो ये बेकाबू हो जाएगा लोग जल्दी मर सकते हैं ऐसा भी संभाव है अगर कोई दूरी बना लेता है अपनी genetic memory से और सिस्टम को दोबारा बनाने के लिए जरूरी काम नहीं करता तो उसका सिस्टम कुछ ही समय में ढह सकता है क्योंकि genetic तत्थों में बसी याद ही शरीर को एक तरह के आकार में संभाले रखती है क्यों किसी एक व्यक्ती का शरीर दूसरे के तुलना में कहीं ज्यादा संपूर्ण दिखता है स्वाभाविक रूप से ऐसा उस genetic memory की वज़े से होता है जो उनके पास है तो हट योग में कम से कम साधना के इस तर पर हम genetic memory से दूरी बनानी की कोशिश नहीं कर रहे हम अपने भीतर जो सबसे बहतर है उसे लेने की कोशिश कर रहे है कई तरह के लोग हो सकते हैं अगर आप अपनी पिछली 25 पीडियों को देखे अगर आप अपने family tree को देखे अगर आप ठीक पिछली पीडियों को देखते हैं तो आपका संबंद केवल दो लोगों से हैं आपकी माँ और पिता लेकिन अगर आप थोड़ा आगे देखें तो कम से कम डेड़ सो लोग आपके memory में अपना योगदान दे रहे हैं अब ये सभी लोग हमें नहीं पता कि ये किस तरह के लोग हैं हो सकता है कि कुछ बहुत मजबूत रहे हो कुछ कमजोर, कुछ रोगी, कुछ सेहत मन्द कुछ बहुत केंद्रित और कुछ बिखरे हुए इस्ट्री में हर तरह के लोग हो सकते हैं आप किस से ग्रहन करते हैं या इन सभी से सबसे अच्छी चीजें कैसे ग्रहन कर सकते हैं, ये महतुपून है हठ यानी ह यानी सूर्य और ठ यानी चंद्रमा अपने माता पिता से सीधे ग्रहन करना वास्ताव में हमारे माता पिता हैं सूर्य और चंद्रमा और ग्रह ये तीन ग्रह कोक है, सूर्य वा चंद्र किसी रूप में गर्भाधारन करते हैं और ये हो रहा है अगर सूर्य नहोता तो जीवन भी नहीं होता अगर चंद्रमा नहोता तो जीवन वैसा नहीं होता जैसे अभी है ये शायद किसी और तरह से होता तो ये तीनों आयाम एक एहम भूमिका निभा रहे हैं तो हट का एक पहलू है अपने वन्ष के प्रभाव को एक और रख देना मेरे पिता, मेरे दादा, इन सभी को आप किनारे रख दीजे क्योंकि ये सारा वन्ष सूर और चंद्रमा से शुरू हुआ है आप सीथे उनही से ग्रहन करना चाते हैं हट योग का यही अर्थ है आप एक ऐसा संतुलन पैदा करते हैं कि ये बीच की कडियां खो जाती हैं और आप सीथे उससे ग्रहन करते हैं जैसा कि जीवन बनाया गया था बीच में बहुत सारा ब्रष्टाचार हो चुका है सदियों की पेडियों द्वारा आप उसे मिटा कर सीधे अपने माता-पिता से ग्रहन करना चाहते हैं सूरे को पिता की तरह और चंद्रमा को मा की तरह देखा जाता है जैसा कि हमने कई बार देखा है हमारी माताओं के पास मा बनने की योगिता इसी बज़े से आई है क्योंकि वो चंद्रमा के चक्रों के साथ तालमेल में थी वरना वो इस योगिय नहीं होती कि हमारी मा बन सके वो सिर्फ उसी कारण बच्चे पैदा करने के काबिल बनी तो अपने असली माता और पिता से सीधे संबंद बनाना और इसके बीच योग में हम कहते हैं कि बीच में सब रष्टाचार है सब कुछ मिला हुआ है जेनेटिक और दूसरी यादें हर तरह की चीजें हुई हो सकता है कुछ अच्छी हो, कुछ बुरी हो, हर तरह का मिक्स्चर है हमारा उस पर काबू नहीं तो सीधे हर और ठर से ग्रहन करना जो है सूर्य और चंद्रमा तो हट योग की प्रकृती ऐसी है कि हम धीरे धीरे सूर्य और चंद्रमा से जुड सकते हैं आपको चेक करके देखना चाहिए धाई साल तक अगर आप हर दिन साधना करते हैं हर दिन धाई साल तक अगर आप साधना करते हैं अगर आप बस इस तरह आँख बंद कर लें तो आपको पता लग जाना चाहिए कि आज चंद्रमा की कौन सी कला है क्योंकि ये आपके सिस्टम में भी होता है एक हट ही होगी अगर अपनी आँखे बंद करे तो उसे चंद्रमा की कला पता होना चाहिए सूर के दूसरे भी पहलू है जो जाने जा सकते हैं जो ज्यादा जटिल हैं पर कम से कम चंद्रमा की कलाएं तो अपने भीतर पता चलनी चाहिए ये लोगों के अंदर बिल्कुल गायब हो चुका है इसका मतलब अपने भौतिक रूप के मूल स्त्रोत के साथ जरा भी तालमेल नहीं बचा अगर आप इस संसार में कुछ करना चाहते हैं भौतिक ता महत्वपूर्ण है अगर आपके वल आत्मग्यान प्राप्त करके अपना शरीर छोड़ना चाहते हैं तो ऐसा करने के दूसरे तरीके हैं बस ऐसे हम आपको बाहर निकाल सकते हैं पर आश्रम में ऐसा ना करें ठीक है? सिर्फ आत्मग्यान पाना हो तो ऐसा करने के कई तरीके आप आत्मग्यान भी पाना चाहते हैं और एक शक्तिशाले जीवन भी जीना चाहते हैं तब हठेक एहम पहलू बन जाता है झाल